इस वीडियों में प्रस्ण चोगदा का हल करेंगे, देखिए, इसमें क्या कहता है, एक तिर्वुच ABC की भुजाएं, AB और AC तथा माईदिका AD, एक अन्य तिर्वुच की भुजाओं, PQ और PR तथा माईदिका PM के करमसा समानु पाती है, दर्शाय की तिर्वुच ABC समरूप त इस प्रस्ण में क्या कहता है, कहता है, AB, AC और माईदिका AD, इसके समानु पाती है, यह दिया हुआ है, देखिए, जो दिया हो, इसको सबसे पहले लिख लेना है, अब देखिए, इसमें दिखाना क्या, दर्शाना है कि देखिए, ABC समरूप तिर्वुच PQR, यह दोनों ति सिद्ध करना है, ठीक है, तो देखिए, प्रस्ण 12 में क्या था, देखिए, AB बट्टा PQ बरावर था, BC बट्टा QR, यह दोनों संगत हो जाएं समान अनुपात में था, लकिन अपकी बार देखिए, AB और AC देखिए, PQ और PR के समानुपाती दिया हुआ है, ठीक है, तो देखिए, AB बट्टा देखिए, AB बट्टा PQ और AC बट्टा PR दिया हुआ है, अगर देखिए, कौन A ठीक है, और कौन P, इसको किसी तरफ बराबर अगर कर देंगे, तो SAS से दोनों तिरुष समरूप हो जाएं ठीक है, तो देखिए, इसके लिए क्या करेंगे, इसमें और इसको मिला देंगे, ठीक है, और देखिए, यहाँ एक बिंदू ले लेते हैं, N, मजदी बिंदू, और इसको मिला देंगे, देखिए, और इसको मिला दिए, ठीक है, अब देखिए, राचना में लिखेंगे, देखिए, AB पर E एक मजदी बिंदू लिया, और ED को मिलाय यहांने 7 मैंने खुद नहीं मिले और को इतना रचना में लिख लेना है अब देखिए यह रचना कर लिए आध देखिए इसका परमान दिखाएंगे कि लिख़ेंगे परमान परमान अत्वा उपति लिख सकते हैं देखिए इसमें दिया क्या है इसको लिखेंगे ब्रावर देखिए अब देखिए देखिए A B के आधा करेंगे देखिए देखिए तिरबुज देखिए तिरबुज A E D और तिरबुज P N M ये दोनों तिरबुज समरूप करना है तो यहां से देखिए ये कौन इस कौन का नाम एक दे देते हैं और इस कौन का नाम दो देते हैं तो कौन एक और दो बराबर हो कौन एक और दो बराबर हो जातर है तो देखे जब इम्म दिदू लिये तो देके अधा को एई लिख सकते हैं तो यहां देखिए बिकात रदेए और पी क्यूंश का आधा कर दिये और PR का भी आधा कर देंगे और इसको रहने देंगे डी बट्टा पि यह में अप्टेंगे इतना वरावर इतना यह में इतना लिख सकते हैं कि यहांदा करें तो कोई फर्क नहीं पड़ा इसको तोड़ा समय लेते हैं जैसे देखिए चारवाट्ट आठ चोवाट्टा बारें और अगर इसको आधा देंगे यह जागा कितना दो बट्टा चा को ओर इसको देखे 8 वाट्टा 6 यई रहने तो दिये अनुपाद में कोई फर्क नहीं पड़े क्यों कि अगर इसको काटेंगे कितना आएगा कि एक बट्टा दो इसको अभी काटेंगे एक वर्टा दो यह आएगा इतना बरावर हम इतना यह हम इतना लिख सकते हैं तो इस परकार लिख सकते हैं अब देखिए अभी के आधा को देखिए यह पूरा अभी यह यह क्या है रचना कि यह मढ़ी बिंदि अगयां उसी परकार देखिए पी क्यूं के आधा को एनक्यू बोल सकते हैं और पी अन भी तो यहां देखिए पी nog लेंगे कि यह भाग और यह बराबर यह भाग और यह भाग अगर आज पड़े सकते हैं अब देखे एक प्रम्य, आगे पड़े थे क्लास 9 में पर मैं 8.9 अगर आप नहीं देखें तो कमेंड कीजिएगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक देदें उस वीडियो को देख लिजेगा उसमें क्या पढ़े थे किसी तिर्वुज की किनी दो भूजा के मध्विंदू को मिलाने वाली रेखा तीसरी भूजा के समांतर होती है ठिक है और आधी भी होता है यह हम लोग किते कि टीसरी भूजा के समांतर होता है और अंध में यह इस चीज को भी दिखाए थैं कि समांतर और आधी चग़िप किसी तिर्वुज के दो भूजा के मजद बिन्दु को मिलाने वाली रेखा तीसरी भूजा के यह दो अधी होता है यह का आधी एड़ी इसका आधा को हम इड़ी लिख सकते हैं ठीक है तो देखिए इसको लिख देएolit कि उसी को प्रकार इसमें प्रक के आधा को लिख सकते एन्म है कि इसको लिख देंगे एन्म यह और इसको जीयों का त्योंर रहने के एड़ी बच्ट अब में नो देखिए आप राचना यहां क्या कि यह मध्यविंदू इसका कारण नहीं भी देंगे तो टीचर समझ जागा लेकिन यहां थोड़ा कंभीजन हो सकता दियां कारण में देंगे चीनि एंदि का अधा ट्रेटी एंधि का अधा होगा एडि एडि देखे एडि एसी का अधा कि अ में लिखसके अधा को कम या न लिखिक न यह के अनुलिक अथा को लिख सकते अब चाहित यह लिखिते मधी मैं दिविंदू परमे इसे ठाकि टीचर को समझ में आ जागा कि यह बच्चा कहां से लिखा है यह अब मैं दिविंदू परमे का इस्तमाल करके लिखें हैं कि यह दो भूजा के मैं दू को मिलाने वाले रहा तीसरी भूजा के समांतर और आधी होता है तो यहां से देखी एक यह बट्ड़ा effic不好 अगया पी और इड बट्ट एअनि और यड बट्ट पी एम यह तीनों संगत समरूपता कसोटी लिख देगे स्सस तीनों संगत बुजाई समन अनुपाद में एस समरूपता कसोटी तो इतना आपको कारण में लिख देना अब देखिए यह दोनों तिर्बुष समरूप हो गया तो यह संगत कौन कौन एक और दो देखें कौन दो बरावर हो जागा होगा समरूप समरूप तिर्बुजों के संगत कौन ठीक है इतना कारण में देजना कि कौन एक और दो क्यों बरावर हो कि समरूप तिर्बुजों के संगत कौन है इतना कारण में देजिए अब देखिए उसी परकार देखिए अगर इधार एक बिंदू ले लेंगे यानि जैसे यहां एड़ी लिए यहां भी कोई बिंदू ले सकते हैं उसी परकार यहां भी कोई बिंदू ले सकते हैं और वहां से हम देखिए को इसको बोल देते हैं कौन तीन और इसको बोल देते हैं कौन चार तो वहां से कौन तीन और चार को भी हम दिखा सकते हैं इसी परकार करके लेकिन उसको लिखने का उसकता नहीं है आप डारेट लिख सकते हैं इसी परकार जिस तरह इसको किए यहां लिख देंगे इसी परकार ठीक है इसी परकार से हम बोल सकते हैं कौन 3 बरावर कौन 4 इसी परकार कौन 3 बरावर कौन 4 होगा ठीक है उसको करके दिखाना नहीं है चाहिए अब इसे कर सकते हैं यहां माधी बिंदू ले लेंगे और यहां माधी बिंदू ले लेंगे और यह तिरभूज और यह दोनों त सिरवुच के सम्रूप दिखा देंगे कौन 3-4 संगत कौन बरावर हो जाएं लेकिन कर नहीं दिखाना ठीक है आपको इसी परकार लिख देना कौन 3 बरावर कौन चार कि इसको बोल दियं संसां इ ещё को बोल दिया समिकरन खिज एक और दो जोड़ा speaking 1 एक एक तता दो को जोड़ने पर ब्रफफिश का लिवाइफ साईड में एक हए इसका बाया साइड में तीन नों को जोड़ा है और यह दाया साइड जोड़ां तो एक और तीन को को जोड़ेंगे दिये पूरा कौन झिल जाएगा तो तो यहां से में possibilities अक Legal यह भी लिख सकते हैं कि कौन एंसे और प्ट और कॉन ओर भी बराबर हो गया है यह चीजह में करना थाइँ बरावर जैसे हो गया यह दोनों संगत बुजाई सानों समना अनुपाद में दिया है अब यहां से हम समुरूप इसको दिखा सकते हैं बहुत असानी से ठीक है तो देखिए अब देखिए अब तिरबुज A B C तथा तिरबुज P Q R में दोनों में देखिए कौन A बरावर कौन P ठीक है यह कहां से अभी हम लोग सीद के हैं आप यहां कारान में लिख सकते हैं उपर सीद हुआ है उपर सीद हुआ है यहने देखिए अगर हल करेंगे तो इसी का नीचे ही लिखेंगे हम लोग अभी पेज बदल रहे हैं थोड़ा केमरा में दिख्कत हो रहा है तो कौन A बरावर P उपर सीद हुआ यह आप इसको देखिए समीकरन 3 कर दीजे ठीक है इसको बोल दीए समीकरन 3 आप यहां से कार About on a c िशवां संगत बोग crumbs chips a c यह दोनों संगत बोगे में समनपाद में यह दिया होई और कौन a और यह kg बडाबर हो गया तो दोनों कर अखर यह करान लेगे दिया है अत्य तिर्बूज ABC सम्रूप है तिर्बूज PQR की किस नियम से तो यहां लेकर देंगे साइड एंगल साइड ऐसे एस नियम यानि एस से देखे सरवंग सम्ता में एस का मतलब बता बराबर ठीक है समान और सम्रूपता में तो एस का मतलब बता समान अनुपात तो एसे एस सम्रूपता कसोटी ठीक है तो एसे एस सम्रूपता कसोटी से दोनों तिर्बूज सम्रूप हो गये यह दिखाना था हैंस प्रूब्ड इसलिए सिद्ध हुआ